राहें कठिन तो हैं, मगर मगर। C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है ये श्रृंखला। इस श्रृंखला के अंतर्गत हम बात करते हैं उन विशेष हस्तियों से जो अनेक कठिनाइयों को पार करते हुए देश और समाज के लिए विशेष उपलब्धियों को प्राप्त करने में सफल हो सके और जो आज हम सबके लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। साथियों, इस कड़ी में आज हमारे मेहमान हैं श्री निपुण मल्होत्रा। इन्होंने अपनी एक संस्था स्थापित की जो आज देश की एक प्रतिनिधि संस्था है। ये संस्था दिव्यांग लोगों की समस्याओं के निवारण के लिए अनेक कार्यक्रम चलाती है। तो आइए सुनते हैं कार्यक्रम हौसलों का सफर और पैरों के निशान, भाग एक।
तो प्यारे साथियों, मिस्टर निपुण मल्होत्रा के साथ हमारा बातचीत का सफ़र जारी है। तो आइए उनके साथ इस बातचीत को हम आगे बढ़ाते हैं। निपुण, सबसे पहले मैं आपका स्वागत करना चाहूँगी अपने स्टूडियो में। और मैं आपके साथ बात करना शुरू करने से पहले ये जानना चाहूँगी कि आपने अपनी जो कंपनी है, जो आपके फादर ने शुरू की थी और आपकी जो फाउंडेशन है जिसका जिसे आपने शुरू किया, उन दोनों का ही नाम निपमैन क्यों रखा? कोई रीज़न इसका?
अ, देखो मज़ाक में तो मैं ये हमेशा ये बोलता हूँ कि मैं अपने आप को सुपरमैन की तरह समझता हूँ, इसलिए मैंने अपना ये नाम निपमैन चुना और मेरे को असली में भी लगता है मैं सुपरमैन से कोई कम नहीं हूँ।
अच्छा।
पर अगर आपको असली सीरियस रीज़न बताऊँ तो मेरे छोटे भाई का नाम मानिक है, जैसे मैंने आपको बताया।
जी।
तो जब मानिक और मैं दोनों छोटे थे, हम अपने मम्मी पापा को रोज़ बोलते थे कि हमें एक तीसरा भाई चाहिए जिसका नाम निपमैन है। तो हमारे पेरेंट्स ने हमें तीसरा भाई तो नहीं दिया, उससे अच्छा मेरे फादर ने जो कंपनी शुरू की तो वही नाम यूज़ करके निपमैन कंपनी शुरू कर दी।
अच्छा।
तो जब मैं अपना फाउंडेशन शुरू कर रहा था तो मैंने वही नाम उठा लिया।
अच्छा। निपुण, आपकी कुछ और इंटरेस्ट और हॉबीज़ हैं अगर, तो वो हमें बताइए हमारे श्रोताओं को।
uh, मेरे को किताबों पढ़ने का एक बहुत इंटरेस्ट है। जब मैं स्कूल में था तब भी मैं हमेशा एक किताब मेरे साथ होती थी।
अच्छा।
जब बच्चे खेल कूद कर रहे होते थे मैं कोई ना कोई किताब पढ़ रहा होता था। और आज भी मेरा सबसे बड़ा इंटरेस्ट किताब है। मैं कम से कम हर हफ्ते एक कम से कम एक किताब तो ख़त्म कर ही लेता हूँ।
अच्छा।
मेरा इतना इंटरेस्ट है बुक्स में। और मेरे ख्याल से ये इंटरेस्ट मेरा इसलिए आया है क्योंकि एक बुक एक ऐसी चीज़ है जिस जो आपको एक पैरेलल दुनिया में ले जाती है और आप उस दुनिया के अंदर खो जाते हो। तो मुझे बुक से एक बहुत बहुत आज़ादी मिलती है उस हिसाब से। उसके अलावा मुझे, मैंने जैसे पहले बोला, मुझे क्रिकेट देखने का बहुत बड़ा इंटरेस्ट है।
अच्छा।
मेरे को लोगों को मिलने का बहुत बहुत इंटरेस्ट है, क्योंकि मेरे ख्याल से हर इंसान से कोई ना कोई लर्निंग मिल जाती है और हर इंसान एक हिसाब से एक नई कहानी है।
बिल्कुल ठीक।
मुझे बाहर खाना खाने के लिए जाने के लिए बहुत इंटरेस्ट है। अ, मुझे नई जगहों पे जाने का बहुत इंटरेस्ट है।
घूमना फिरना भी आपको पसंद है।
हाँ जी।
वेरी गुड। चलिए।
जी।
अच्छा पहले मुझे ये बताइए, कुछ फ्यूचर प्लान्स हैं आपके कि अपने फाउंडेशन से आप क्या क्या करते हैं?
हम अभी अगर आप
आपका एग्जैक्ट फोकस जो मेन फोकस है वो क्या है?
हमारा प्राइमरी फोकस तो डिसेबल्ड लोगों पे ही है क्योंकि मेरे ख्याल से उनकी रिक्वायरमेंट्स मैं सबसे अच्छी तरीके से समझ सकता हूँ क्योंकि मैं उनका एक हिस्सा हूँ।
हम्म। हम्म
और मेरे ख्याल से जो एक डिसेबल्ड लाइफ जी रहा है वो जो एक्सपीरियंसेस एक फाउंडेशन के साथ ला सकता है वो बहुत अलग होंगी कोई और इंसान अगर कोई फाउंडेशन जो डिसेबिलिटी पे फोकस करे उससे ज़्यादा।
हम्म।
तो हमारा सबसे पहला एफर्ट तो ये था जब मैंने शुरू की फाउंडेशन कि हम प्राइवेट सेक्टर को कैसे और ज़्यादा इंक्लूसिव करें डिसेबल लोगों के लिए। तो एक चीज़ हमने शुरू की, उसका नाम था Nippon foundation equal opportunity awards, जिसमें हम उन कंपनियों को रिकग्नाइज़ करते हैं और जो उन एनजीओ को रिकग्नाइज़ करते हैं जो डिसेबल लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रही हैं। हमारी एक प्रॉपर ज्यूरी है जिसमें काफ़ी एमिनेंट लोग हैं। फिक्की के पास प्रेसिडेंट हैं, वो ज्यूरी के हेड हैं। हर साल हमारी एक अवार्ड सेरेमनी थी जिनमें हम सब कंपनियाँ होती हैं जो डिसेबल लोगों को एम्प्लॉय करें उनको रिकग्नाइज़ करते हैं इसके थ्रू।
अच्छा। ओके।
उसके अलावा मैं काफ़ी कॉर्पोरेट में जाके वर्कशॉप्स करता हूँ और स्पीचेस देता हूँ कि आप कैसे डिसेबल लोगों को और एम्प्लॉय कर सकते हो।
हम्म हम्म।
तो मेरे हमारी शुरुआत तो ये प्राइवेट सेक्टर और इंक्लूजन की तरफ से हुई थी।
बहुत अच्छी बात है।
उसके अलावा मैं एक नया कैंपेन अभी शुरू कर रहा हूँ जिस जो, जो बेसिकली एक ऑनलाइन पोर्टल होएगा जो उन लोगों को कनेक्ट करेगा जिनको व्हीलचेयर चाहिए, उन लोगों से जो व्हीलचेयर डोनेट करना चाहें।
हम्म।
तो जैसे अगर आ, मैं पाँच हज़ार रुपये डोनेट करूँ तो ये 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 जो थ्रू this portal हमारी फाउंडेशन एक व्हीलचेयर खरीदेगी, एक ऐसे इंसान को रिकग्नाइज करेगी जिसको व्हीलचेयर चाहिए और उसके घर तक डिलीवर करवाएगी व्हीलचेयर।
ओके। की ज़रूरत है। हम्म। ओके।
तो ये हमारा लेटेस्ट इनिशिएटिव और पिछले छः महीने से इसकी तैयारी में मेरा और काफ़ी ज़्यादा टाइम।
बहुत अच्छा काम है ये। हम्म हम्म।
उसके अलावा मैं काफ़ी एडवोकेसी करता हूँ थ्रू my foundation. पिछले साल मैंने एक वेबसाइट है जो रेस्टोरेंट्स का एग्रीगेटर है, उसके उनके साथ काम किया कि व्हीलचेयर एक्सेस फ़िल्टर वो एक लगा दें कि क्या होता है कि अगर आप कोई रेस्टोरेंट के बारे में वेबसाइट पे सर्च करो तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि वो रेस्टोरेंट व्हीलचेयर एक्सेसिबल है कि नहीं है।
हम्म ओके। आपकी इस बात से मुझे एक इंसिडेंट याद आ रहा है जो मैंने आपके दौर के बारे में जब मैं रिसर्च कर रही थी तो मेरी नज़र के सामने आया था।
हाँ जी।
आपको के साथ एक ऐसा इंसिडेंट हुआ था कि आपको एक रेस्टोरेंट में एंट्री नहीं मिली थी।
हाँ जी, मैं मेरे लिए वो इतना दर्दनाक और इंसिडेंट है कि और और मेरे को इतना डर भी पैदा हो गया था ना जब वो इंसिडेंट हो रहा था। बेसिकली मेरे आठ दोस्त एक रेस्टोरेंट के अंदर थे, होली की रात थी और पांच लड़के और तीन लड़की, और मैं उनको ज्वाइन करने के लिए रेस्टोरेंट के अंदर जाने वाला था।
हम्म
जब वो रेस्टोरेंट वालों ने बोला कि एज अ पॉलिसी हम डिसेबल लोगों को अंदर अलाउ नहीं कर सकते। और उन्होंने खाली ये बोला नहीं, पर उनने मेरी व्हीलचेयर को मैन हैंडल भी किया, मेरी व्हीलचेयर को पीछे धक्का दिया और सब, और काफ़ी बुरे तरीके से व्यवहार किया मेरे साथ और मैं पूरा डर गया था। और उस डर में मैंने एक ट्विटर पे एक ट्वीट डाल दिया कि ना कि ये रेस्टोरेंट मुझे अलाउ नहीं कर रहा क्योंकि एज अ पॉलिसी वो डिसेबल्ड को अलाउ नहीं करते।
हम्म हम्म।
और मैं तो उस समय पे पूरा शैटर्ड हो गया था क्योंकि you know मुझे मुझे तो ऐसे अठारहवीं सदी की याद आ गई थी जैसे पहले बोला जाता इसी तरीके की एक चीज़ हो गई।
हाँ। को भी कोई भी हो जाएगा।
पर फिर क्या हुआ कि उस ट्वीट के बाद क्या हुआ कि वो ट्वीट बहुत लोगों ने रीट्वीट कर, करने लग गए और जैसे कि मेरे को पता चलने से पहले ही एक दिल्ली गवर्नमेंट की इंक्वायरी बैठ गई मीडिया मेरे घर पे पहुँच गई और बहुत लोग उसके बारे में लिखने लगे और, और मुझे उस इंसिडेंट से बेसिकली दो बातें पता चली कि एक इस दुनिया में एक ऐसे टाइप के भी लोग हैं जो you know खाली लुक्स के हिसाब से लोगों को रेस्टोरेंट के अंदर कोई रेस्टोरेंट के अंदर अलाउ करना चाहेंगे कि कि ये रेस्टोरेंट कूल नहीं रहेगा अगर कोई डिसेबल्ड को इंसान अलाउ करेंगे।
हम्म हम्म। ओके। हम्म
तो मेरे को यही लगा कि क्या हम फ़िज़िकल you know एक के हिसाब से क्या कूल होता है खाली उसके हिसाब से लोगों को अंदर अलाउ कर रहे हैं और क्या हमारी इंसानियत ख़त्म हो गई है एक तरीके से।
हम्म
और दूसरी तरीके से मुझे ये भी लगा कि हमारी इंसानियत इतनी जागृत है कि अगर एक डिसेबल्ड इंसान को एक दिल्ली के रेस्टोरेंट में अलाउ नहीं किया तो पूरा देश साथ में उठा मिले।
हम्म। हाँ आपने फिर कुछ किया क्या? ऐसा कुछ किया जिसकी वजह से ये?
दिल्ली गवर्नमेंट ने पहले सबसे पहले तो इंक्वायरी की और दूसरा फिर मैंने इस पे काम इसलिए किया खाली इसलिए नहीं क्योंकि ये व्हीलचेयर एक्सेस फ़िल्टर से पता चल जाए कौन सा रेस्टोरेंट के अंदर इंसान जा सकता है और कौन सा नहीं जा सकता।
हम्म।
पर मेरे ख्याल से वो रेस्टोरेंट्स को ऐसे सवाल सवाल पूछने लग जाएँ लोग, क्या व्हीलचेयर एक्सेस लोग कि नहीं, उनको भी रियलाइज़ करेगा एक बहुत ये एक रेलेवेंट क्वेश्चन है, ये एक इंपॉर्टेंट मार्केट है।
हम्म। हाँ। और वो अपने रेस्टोरेंट्स को बनाएँगे एक्सेसिबल।
और अपने रेस्टोरेंट्स को व्हीलचेयर एक्सेसिबल बनाए ना बनाए, कम से कम एज अ पॉलिसी ऐसे तो नहीं बोलेंगे कि हम एज अ डिसेबल को अंदर अलाउ करते ही नहीं है कि नहीं।
हम्म। बिल्कुल। हाँ this is very unhuman. It means कि जो हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अभी जो एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन है उसके उसकी राह में भी आपने बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया है। और मैंने ये पढ़ा है आपके बारे में कि आपने बहुत सारी जो सरकारी बिल्डिंग्स हैं गवर्नमेंट बिल्डिंग्स उनको एक्सेसिबल बनाने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स किए हैं। उसके बारे में भी कुछ हमारे श्रोताओं को बताइए।
तो मेरी माँ एक एक्सेसिबिलिटी ऑडिटर हैं और मेरी माँ तो दिल्ली मेट्रो की जो कमेटी थी जो हेल्प कर रही थी दिल्ली मेट्रो को एक्सेसिबल बनाने में उसकी एक उसकी एक मेंबर थी।
ओके। हम्म
मेरी माँ ने Delhi high court, Delhi supreme court, parliament सबके साथ काम किया एक्सेसिबल उनको बनाने के लिए। और ये तो एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन से पहले के एफर्ट्स इनफैक्ट ये मतलब पिछले दस साल में जो सरकारी चल रहा है एक्सेसिबल बनाने के लिए। उसके अलावा जो एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन है उनका मैं एक एडवाइज़र हूँ और मैं उनको बार बार एडवाइस देते रहता हूँ कि और इनफैक्ट नीति आयोग को भी मैंने एडवाइस दिया है कि इंडिया की क्या विजन होनी चाहिए डिसेबिलिटी के लिए। क्योंकि मुझे लगता है कि जब एक समाज और एक सोसाइटी आगे बढ़ने लग जाती है, वो ये सोसाइटी कितनी डेवलप हुई है उसका एक इंडिकेटर ये नहीं है कि उसका जीडीपी कितना ग्रो हो रहा है या इकोनॉमिक ग्रोथ कितनी ग्रो हो रही है, पर उस सोसाइटी के जो जितने सब जो सबसे कमज़ोर लोग हैं उनको कितने मौके मिल रहे हैं और वो कितनी खुशी ज़िंदगी जी जी रहे हैं और वो कितना आगे बढ़ रहे हैं, वो मेरे ख्याल से एक बेस्ट इंडिकेटर है कि एक सोसाइटी डेवलप हुई है कि नहीं।
हम्म हम्म। हम्म। सबसे कमज़ोर कड़ी कह सकते हैं। जी। हम्म हम्म। हम्म इंडिकेटर है। बहुत अच्छी सोच है आपकी ये। आपके लिए मेरी तरफ से बहुत सारी बेस्ट विशेस और उम्मीद करूँगी कि मैं आपसे फिर इंटरव्यू कर सकूँ और आपके बहुत सारे अचीवमेंट्स को इंटरव्यू में हम लोग बांध पाएँ। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you. मैं जो एक डिसेबल्ड लाइफ जी रहा है, अगर आपको असली सीरियस रीज़न बताऊँ तो मैं क्योंकि मैं अपने आप को सुपरमैन की तरह समझता हूँ और मेरे को असली में भी लगता है मैं सुपरमैन से कोई कम नहीं हूँ।
हौसलों का सफ़र और पैरों के निशान, भाग एक। अभी आप सुन रहे थे ये कार्यक्रम। कार्यक्रम संयोजन डॉक्टर एरम खान, ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो, निर्माण सहयोग विमलेश चौधरी, निर्माण एवं निर्देशन अजीत होरो तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi.